इस वीडियो में हम बात करेंगे Dandruff. Dandruff के बारे में बात करना ज़रूरी क्यों है? क्योंकि बहुत सारे पेशेंट्स, स्पेशली मेल पेशेंट्स जो एंड्रोजेनिक एलोपीसिया या मेल पैटर्न बॉल्डनेस से सफ़र कर रहे होते हैं, वो हमें आके यही बताते हैं कि साहब बाल जाने का कारण क्या है, Dandruff है। तो Dandruff बाल जाने का कारण है या नहीं, ये समझने के लिए हमें पहले ये समझना पड़ेगा कि Dandruff एग्जैक्टली होता क्या है। Dandruff बेसिकली जो होता है वो एक तरह से बॉडी का नॉर्मल प्रोसेस होता है स्किन को हटाने का। ये बॉडी के हर पार्ट में होता है। अगर हम हाथ, पैर, चेहरे सब जगह की स्किन की बात करें तो होता यह है कि ऊपर की स्किन जो होती है डेड स्किन, वो हटती जाती है धीरे धीरे और नीचे से नई स्किन आती जाती है। इसका एक टाइम पीरियड होता है तीन से चार हफ्ते, पाँच हफ्ते, जिसके अंदर की ये स्किन हल्के हल्के से हटती जाती है और नई स्किन आती जाती है। यही प्रोसेस जो होता है ये स्कैल्प में भी होता है। फ़र्क सिर्फ ये होता है कि स्कैल्प की जो स्किन होती है वो थोड़ी थिक होती है, प्लस स्कैल्प के अंदर जो ग्लैंड्स होती हैं जो बेसिकली बॉडी को सिक्रीशंस, बॉडी की स्किन को सिक्रीशंस प्रोवाइड करती हैं ड्राइनेस से बचाने के लिए, वो ग्लैंड्स थोड़ी ज़्यादा होती हैं। तो जब ये एक्सफोलिएटेड स्किन या कि जो हटी हुई स्किन जो होती है, ऊपर ऊपर की जो परत डेड स्किन की, वो जब इन सिक्रीशन से मिलती है तो Dandruff बनता है। फिर बालों की वजह से थोड़ा सा कहीं ना कहीं हम कितना भी क्यों ना ध्यान रखें, थोड़ा डस्ट भी ट्रैप होता है और ये सब चीज़ें जब मिलती हैं तो वो Dandruff का रूप ले लेती हैं। तो बॉडी के सिक्रीशंस और ये जो डेड स्किन जो नॉर्मल प्रोसेस है शरीर से हटना, और उसके साथ जब डस्ट डस्ट वगैरह या कुछ ट्रैप होता है और बालों की वजह से थोड़ी सफाई में दिक्कत आती है तो सर के अंदर वो Dandruff बनना शुरू हो जाता है। और जब भी कोई पेशेंट आता है तो वो टिपिकली यही कंप्लेन होती है कि साहब जब मैं फिंगर से नेल से करता हूँ तो नेल में वाइट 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 Dandruff आ जाता है और उसी वजह से मेरे बाल जा रहे हैं। तो ये जो इतना सा Dandruff जो होता है ये नॉर्मल प्रोसेस है। सबके फिंगर से अगर कोई भी फिंगर से स्कैल्प को इच करेगा तो फिंगर नेल के अंदर थोड़ा बहुत Dandruff या सिक्रीशंस आएंगे ही आएंगे, और ये खुद बालों के जाने का कारण नहीं होता है। बालों के जाने का कारण मेल पैटर्न बॉल्डनेस में वही मेल हार्मोन और एक हेरेडिटरी हेरेडिटरी या एक अनुवांशिकता ही कारण है बालों के जाने का। अब ये Dandruff क्या हमें परेशान कर सकता है, क्या बालों के गिरने को बढ़ा सकता है या क्या कर सकता है, उसके बारे में अगर हम बात करें तो अगर हम बालों का ध्यान बिल्कुल ही नहीं रखें या थोड़े केयरलेस रहें, बालों की सफाई नहीं करें, तो ये Dandruff जमा होता जाता है, जमा होता जाता है और कई बार फिर इसमें फंगल इन्फेक्शन हो जाता है। तो यदि हम बालों की प्रॉपर क्लीनिंग नहीं करें, बालों का प्रॉपर ध्यान नहीं रखें, तो कई बार ये जो Dandruff है ये बढ़ जाता है, बढ़ने की वजह से स्किन के अंदर ये इरिटेशन पैदा करता है, थोड़ा सा खुजाना पड़ता है, उससे स्किन कहीं ना कहीं अफेक्ट होती है नेगेटिवली। और कई सिचुएशंस में जैसे कि हम कहते हैं फंगल इन्फेक्शन स्किन के अंदर हो जाए या फिर सेबोरिक डर्मेटाइटिस या कई और दूसरी कंडीशंस जिनके अंदर की स्किन नॉर्मल नहीं होती है, उन कंडीशंस के अंदर एक तरह से हम मान के चलते हैं कि हेयर ट्रांसप्लांट या बालों का लगाना सक्सेसफुल नहीं होता है। तो ये जो Dandruff होता है ये एक तरह से शरीर का नॉर्मल प्रोसेस है, बॉडी की नॉर्मल फंक्शनिंग है, लेकिन ये जब ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाए, बढ़ने के कारण क्या रहते हैं, मोस्ट कॉमन कारण जो रहता है लैक ऑफ केयर, कि खुद का बालों का ध्यान नहीं रखना, तो ये Dandruff बढ़ जाता है। अब अगर ये Dandruff बढ़ता है तो डेफिनेटली ये थोड़ा हेयर फॉल बढ़ा सकता है, पर ये खुद बॉल्डनेस का कारण अगर हम कहें Dandruff है तो वो पॉसिबल नहीं है। हाँ, ये डेफिनेटली आपका एक जो हेयर फॉल अगर हो रहा है तो उसके क्वांटिटी को थोड़ा बढ़ा सकता है। इसके अलावा कई Dandruff जैसी चीज़ें जैसे कि जैसे रेडनेस या इचिंग होती है स्किन में, फंगल इन्फेक्शन होता है, या फिर सेबोरिक डर्मेटाइटिस जिनके अंदर की स्किन अफेक्ट हो जाती है, या कोई और डिसऑर्डर जिसके अंदर की स्किन अफेक्ट होती है, वो डेफिनेटली Dandruff के साथ या Dandruff के बिना भी हेयर फॉल को बढ़ाता है और मेल पैटर्न बॉल्डनेस या एंड्रोजेनिक एलोपीसिया में गंजेपन को और बढ़ाता है। तो Dandruff को कैसे हम थोड़ा कम कर सकते हैं, उसके लिए आपको बेसिकली बहुत कुछ छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है। बाल और स्कैल्प आपसे केयर मांगते हैं, बहुत नॉर्मल सी केयर मांगते हैं। आप रेगुलर टाइम पे स्कैल्प की मसाज कीजिए, रेगुलर टाइम पे आप स्कैल्प को शैम्पू दीजिए, क्लीनिंग रखिए प्रॉपर, तो Dandruff को आप काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। फिर काफ़ी पेशेंट्स हमसे क्वेश्चन पूछते हैं कि साहब हेयर ट्रांसप्लांट के बाद अगर Dandruff आ जाए तो बालों की जाने की क्या संभावना रहती है, तो उसमें भी यही सारी सेम चीज़ें एप्लीकेबल रहती हैं। मतलब कि अगर आप बहुत बेसिक चीज़ों का ध्यान रखते रहेंगे, आप बालों की रेगुलर स्कैल्प की रेगुलर मसाज करते रहेंगे, बालों की रेगुलर क्लीनिंग करते रहेंगे, तो उस Dandruff से आपके ट्रांसप्लांटेड बालों पे कोई असर नहीं होगा। हाँ, लेकिन यदि आप बालों की केयर नहीं करेंगे, खुद की केयर नहीं करेंगे, तो कुछ समय बाद हो सकता है कि ये ट्रांसप्लांटेड बाल भी झड़ने शुरू हो सकते हैं। तो अगर हम इस तो एक तरह से क्रक्स की बात करें कि जो अभी हमने डिस्कशन किया है, तो यही है कि Dandruff आपके स्कैल्प का, आपकी स्किन का नॉर्मल हिस्सा है, उसे आप काफ़ी हद तक थोड़ी सी बेसिक केयर से कम कर सकते हैं। धन्यवाद।